साहस, सरोकार।
दबंगों ने अधिवक्ता के साथ जमकर की मारपीट, पुलिस ने नहीं की कोई कार्रवाई। श्रद्धा वाकर के हत्यारे के खिलाफ प्रदर्शन, ब्राह्मण चेतना परिषद ने फांसी की मांग की। युवक ने की प्रेमिका की हत्या, युवती की शादी से था नाराज। बदमाशों ने फ्रेंचाइजी संचालक को मारी गोली, पुलिस घटना की जांच में जुटी। पनहेरा में डेंगू का बढ़ रहा प्रकोप, सौ से ज्यादा ग्रामीण डेंगू की चपेट में। नमस्कार, मैं उषा भार्गव और आप देख रहे हैं प्राइम उत्तर प्रदेश। तो शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों के साथ। मैनपुरी में उपचुनाव का बिगुल बज चुका है। सपा भाजपा दोनों पार्टियों ने एड़ी चोटी का जोर लगाना शुरू कर दिया है। इस कड़ी में भाजपा प्रत्याशी रघुराज सिंह शाक्य के नामांकन के बाद भाजपा के कार्यकर्ता सम्मेलन में डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य सहित कई दिग्गज नेता मैनपुरी पहुंचे हैं। आपको बता दें कि भाजपा कार्यकर्ता सम्मेलन बी जे पी कार्यालय के निकट मैरिज होम में प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी, बी एल वर्मा, कन्नौज सांसद, कैबिनेट मंत्री आदि सभी दिग्गजों ने कार्यकर्ताओं से बात कर दिशा निर्देश भी दिए हैं। लखनऊ में के जी एम यू में world C O P D day पर सी ओ पी डी अपडेट का आयोजन किया गया। सी ओ पी डी एक निवारण और उपचार योग्य बीमारी है। सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है और इस समय वायु प्रदूषण बढ़ता जा रहा है। इसके साथ ही सांस की बीमारियां बढ़ जा बढ़ती जा रही हैं। दुनिया भर में तीन सौ मिलियन वर्तमान के मामले हैं, जो दुनिया भर में मौत का तीसरा प्रमुख कारण बनी हुई हैं।
कि आज पूरी दुनिया में world C O P D day मनाया जा रहा है और जैसा मैंने कहा कि सी ओ पी डी से बहुत लोग सफ़र कर रहे हैं। पूरे संसार में लगभग पच्चीस करोड़ लोग और हमारे भारत में भी साढ़े पाँच से छः करोड़ लोग जान रहे हैं, इससे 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 ग्रसित हैं। इसकी अवेयरनेस बहुत कम है और जो सी ओ पी डी है ये एक प्रोग्रेसिव बीमारी है।
और बाद में इसका इलाज बड़ी मुश्किल से हो पाता है। हाँ, दवाएं तो हमारे पास हैं जो क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव कर सकती है, लेकिन कोई परमानेंट इलाज इस बीमारी का नहीं है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ, जिस बीमारी का परमानेंट इलाज नहीं है उसका प्रिवेंशन बहुत ज़रूरी है।
खबर मैनपुरी से है, जहां कुछ दिन पहले हुई युवती की हत्या के दोषी को पुलिस अधीक्षक के नेतृत्व में बनी टीम ने एक युवक को गिरफ्तार किया। आरोपी युवक के पास से अवैध तमंचा और बाइक बरामद की गई है। हत्या के आरोपी युवक ने जुर्म कबूलते हुए कहा कि वो युवती से शादी से नाराज था, जिसकी वजह से उसकी हत्या कर दी गई। पुलिस अधिकारियों ने युवक को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है और विधिक कार्रवाई की तैयारी कर रही है।
पाया गया कि उसी गांव का उसका एक प्रेमी था जिसने उसकी शादी से नाराज होकर उसको गोली मारी थी, उसकी हत्या की थी। उस आरोपी को आज गिरफ्तार किया गया है। कुलदीप सिंह नाम, कुलदीप सिंह यादव इस आरोपी का नाम है। इसको अरेस्ट किया गया है और इसने अपना जुर्म कबूल किया है। इसका कहना था कि वो उस उसका उससे प्रेम संबंध था और उसकी शादी दूसरी जगह हो गई, इसी बात से वो नाराज था और उसको शादी के बाद भी उससे संबंध रखना चाहता था और उसके मना करने पर नाराज होकर उसको गोली मार के उसकी हत्या की थी।
लखनऊ में क्वीन मेरी अस्पताल पर लापरवाही का आरोप लगा है। आपको बता दें कि दुष्कर्म पीड़िता के परिजनों ने आरोप लगाते हुए कहा कि पीड़िता के अस्पताल में भर्ती कराने के अड़तालीस घंटे बीत जाने के बाद पीड़िता का इलाज सही ढंग से नहीं किया गया, जिसकी वजह से पीड़िता की मौत हो गई है।
के क्वीन मैरी अस्पताल में लापरवाही का एक मामला सामने आया है। क्वीन मैरी अस्पताल में इलाज करा रही पीड़िता अस्पताल प्रशासन की लापरवाही की वजह से उसे अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। दरअसल मामला बहराइच का है। बहराइच में एक मासूम के साथ किसी तांत्रिक ने दुष्कर्म किया, जिसके बाद उसकी हालत और भी ज़्यादा खराब हो गई। इसके बाद उसे लखनऊ के मेडिकल कॉलेज में रेफ़र कर दिया गया था। मेडिकल कॉलेज से पीड़िता को क्वीन मैरी अस्पताल में ले जाने को कहा गया था, जहां पे इलाज के नाम पे लापरवाही बरती गई और मासूम की जान चली गई। इस समय हम परिजनों के साथ हैं और उनके परिजनों से पूछेंगे कि क्या है पूरा मामला। आप बताइए कि क्वीन मैरी अस्पताल में जब आपने एडमिट कराया था अपनी बहन को, तो क्या कुछ लापरवाही वहाँ बरती गई?
उसमें सर ये लापरवाही बरती गई थी कि वहाँ से बोले कि जिनको टी बी की शिकायत है, वहाँ पे इनका टाका वाका लग गया था कि ऑपरेशन हुआ, टाका लग गया। फिर वहाँ से बोले इनको टी बी की शिकायत है, तो इन लोगों ने ऑपरेशन के चार दिन बाद ही वहाँ से रेफ़र कर दिया कि आप के सी एच हॉस्पिटल जो है यहाँ पे टी बी हुआ, यहाँ पे जाइए। तो यहाँ पे जब हम लोग आए, यहाँ पे सर लिफ्ट की लिफ्ट लिफ्ट की सुविधा ही नहीं थी, तो बोले आपको सीढ़ी से ऐसे लेके जाना होगा। तो हम लोग दीदी को अपने सीढ़ी से लेके ऐसे पैदल चले गए।
हाँ, जो उनके साथ में वो भी आई थी, तो बोली कि चलिए आप ऐसे लेके जाना पड़ेगा, ठीक। तो बोले कि नाजुक मत बनाइए, तो हम बोले ठीक है। वहाँ पे लेके गए हम जो लोग, तो ब्लेड पे बेड पे लेटा दिए। इसके बाद में उनको पानी आना शुरू हो गया, स्टार्टिंग बहुत ज़्यादा पानी आना शुरू हुआ। फिर हमने वहाँ जो के सी एच के जो हैं, जो वहाँ के डॉक्टर साहब, उनसे हम इन्फॉर्म किया कि ऐसी दिक्कत है, तो बोले कि पानी ऐसे ऐसे आता है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर पानी ज़्यादा बढ़ने लगा, उनसे हम बोले तो शाम के टाइम में जब बोले कि फिर ठीक है, इतनी टाइम तो वार्ड बॉय हमारा जाएगा नहीं, कल सुबह वार्ड बॉय जाएगा। तो चौबीस चौबीस घंटे बीत गए, फिर चौबीस घंटे और बीत गए, लेकिन वहाँ जब वार्ड बॉय गया तो वहाँ से कोई नर्स नहीं आई देखने के लिए कि हाँ देख ले क्या हालत है क्या नहीं। जब पानी गिरता गया उनका तो दो दिन लगातार अड़तालीस घंटे पानी गिरते गए। इसके बाद में उनकी दोपहर में जो है हालत ज़्यादा ख़राब हो गई। इसके बाद में वहाँ उनको आई सी यू में लेके जाया गया, नीचे आई सी यू है वहाँ भर्ती कराया गया। इसके बाद में आई सी यू दो दिन तक ट्रीटमेंट चला। इसके बाद में आज उन्होंने सुबह छः बजे अपनी अपना दम तोड़ दिया था। और ये लापरवाही क्वीन मेरी की है कि अगर वो ऑपरेशन आप अगर चार दिन चार दिन की जगह अगर वो चार दिन की जगह अगर
क्वीन मेरी हम बता रहे, क्वीन मेरी वालों ने मालूम है क्या किया, बोला इस लड़की को टी बी है, जितनी डॉक्टरनी मैम थी निकाल के बाहर फेंको, यहाँ पर बीमारी फैला रही है, गंदगी फैला रही है। फिर बड़ी डॉक्टर आई, उनसे मैम लोगों ने बोला कि डॉक्टर इसको क्या भर्ती कर रखी है, सबको बीमारी फैला रही है, इसको टी बी है, इसको निकाल के बाहर फेंकिए। फिर बड़ी डॉक्टर ने हम लोगों को बुलाया, वो पुलिस साथ में है, उनको भी बुलाया।
आपकी बहन को दिक्कत क्या थी, आप किस पर्पज से वहाँ पे ले गए थे?
दिक्कत सर उनके साथ में बलात्कार हो गया था, तो उसी के चक्कर में वहाँ से हम लोग जब बहराइच से वहाँ बहराइच में रिफ़र कर दी वो लोग कि आप क्वीन मेरी में इनका ट्रीटमेंट होगा, क्योंकि बहराइच में हो नहीं सकता था, तो यहाँ क्वीन मेरी में उनका ट्रीटमेंट हुआ। फिर इनका ऑपरेशन हुआ था, तो वही जो ऑपरेशन हुआ फिर यहाँ टाँके वाँके लगे थे। अब टाँके टूटने की वजह से इनकी हालत ज़्यादा ख़राब हो गई। फिर और वहाँ से कोई देखने तक नहीं, अगर वो लोग देख लेते आकर के क्या हुआ क्या नहीं, तो आज हमारी बहन ज़िंदा होती, आज वो जाती नहीं यहाँ से।
दो दिन दो रात तक बिल्कुल ब्लड और पानी सब गिरता रहा, हम लोग रोते रहे, चिल्लाते रहे, मगर कोई नहीं झांकने नहीं आई, कोई देखने नहीं आई।
दो दिन लापरवाही बहुत ज़्यादा क्वीन मेरी में, पानी गिरता ही गया गिरता ही कोई छूने तक नहीं आया कि देख लें क्या है क्या नहीं। जब ख़त्म हो गई सुमनी, ख़त्म हो गई तब वो आके देख दाख कैसे लेके, जब जाने कि ख़त्म हो गए तब।
सुबह जब एक्सपायर हो गए तब
तो इस तरह से एक दुष्कर्म पीड़िता के साथ इलाज में क्वीन मैरी अस्पताल प्रशासन ने लापरवाही बरती, जिसका खामियाजा उसे अपनी जान से हाथ धोकर देना पड़ा। इस तरह के मामले हमेशा के लिए ही समाज के लिए नासूर बनते जा रहे हैं। एक अस्पताल प्रशासन जहां पीड़ितों का इलाज होता है, वहां पे पीड़ितों का इलाज के नाम पे इलाज के नाम पे उसके साथ लापरवाही बरती गई। पीड़ितों के इलाज में लापरवाहियां बढ़ती जा रही हैं अस्पताल प्रशासन में।
हमारा कोई सुनवाई नहीं हुआ, न डॉक्टर सुना, न प्रशासन सुना, न पुलिस सुना, कोई नहीं सुना, नहीं सुना।
तो देखा आपने कि किस प्रकार से परिजन जो है क्वीन मेरी अस्पताल पे अपना आरोप लगा रहे हैं, प्रशासन पे, अस्पताल प्रशासन पे लापरवाही का आरोप लगा रहे हैं। वो सीधे तौर पे ये कह रहे हैं कि अगर अस्पताल प्रशासन ने समय रहते उनकी बात को सुना होता, पीड़िता का संज्ञान लिया होता तो उनकी बहन आज जिंदा होती। क्वीन मेरी अस्पताल प्रशासन का ये रवैया वाकई बेहद शर्मनाक है। अस्पताल जहां मरीज अपना इलाज कराने आता है, ये सोच कर तीमारदार बेफिक्र रहते हैं कि यहाँ डॉक्टर हैं, यहाँ पे नर्स है, सारा स्टाफ है जो हमारे पीड़ितों को, हमारे मरीजों की देखभाल करेगा। लेकिन वहीं ऐसे अस्पतालों में इलाज के नाम पे एक बड़ी लापरवाही बरती जाती है, जिससे पीड़िता की मौत हो जाती है। मैं Vivek Shahi, prime TV, Lucknow. Lucknow
खबर लखनऊ से है, जहां के लोकबंधु अस्पताल में डेंगू के बढ़ते मामलों को देखते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सूबे के सभी जनपदों में डेंगू डेडिकेटेड हॉस्पिटल बनाने के निर्देश दिए हैं, जिसके चलते लखनऊ के लोकबंधु अस्पताल को डेंगू डेडिकेटेड हॉस्पिटल बनाया गया, जिसका औचक निरीक्षण स्वास्थ्य विभाग के प्रमुख सचिव पार्थ सारथी सेन शर्मा ने किया।
इस समय हम लोकबंधु अस्पताल में हैं और हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद है यहाँ के सी एम एस और यहाँ के निदेशक जी। इनसे हम जानेंगे कि इसे डेंगू डेडिकेटेड हॉस्पिटल बनाया गया है, क्या कुछ सुविधाएं मरीजों को अब उपलब्ध कराई जाएंगी।
देखिए, डेंगू डेडिकेटेड हॉस्पिटल बनने से बुखार के मरीजों का समुचित इलाज और प्लेटलेट की व्यवस्था बिना मरीज के रिश्तेदार को परेशान किए अपने स्तर से हम लोग अरेंज करके देंगे और हर समय चौबीसों घंटे डॉक्टर, नर्स और अन्य पैरामेडिकल और जांच की सुविधा उपलब्ध रहेगी।
जी सर, ये बताइए कितने बेड का, का जो जो है डेंगू डेडिकेटेड हॉस्पिटल है, कितने बेड जो है मुहैया कराए गए हैं इसके लिए?
हमारे लोकबंधु अस्पताल में सौ बेड हम लोगों ने डेंगू के लिए डेडिकेट किया है और उसमें दस बेड जो है बच्चों के लिए किया है और आई सी यू भी, भी उसमें है। अगर आवश्यकता पड़ेगी तो हम उसको कर लेंगे।
जो सर डेंगू के गंभीर रूप से पीड़ित मरीज है उनके लिए वेंटिलेटर वगैरह की क्या सुविधाएं इस समय की गई हैं?
हमारे यहाँ सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं, जैसी आवश्यकता होगी वैसे हम लोग काम कर लेंगे।
उत्तर प्रदेश में बढ़ते डेंगू के मामले को देखते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सख्त हो गए हैं और उन्होंने जनपद के कई अस्पतालों को कोविड की तर्ज पर डेंगू डेडिकेटेड करने का निर्देश दिया है। इसी तर्ज पर लोकबंधु अस्पताल को भी डेंगू डेडिकेटेड अस्पताल जो है इसे बनाया जा रहा है। यहाँ पे डेंगू से पीड़ित लोगों का इलाज जो है कराया जाएगा। यहाँ पे सौ बेड जो है डेंगू पीड़ितों के लिए अवेलेबल कराया गया है। हमसे बातचीत में यहाँ के निदेशक और सी एम एस ने हमसे बताया कि गंभीर रूप से डेंगू से पीड़ित लोगों के लिए दस बेड अलग से उपलब्ध कराए गए हैं, जिसमें वेंटिलेटर की भी सुविधा है। यहाँ पे बिना किसी रुकावट के, बिना किसी परिजनों को, तीमारदारों की दिक्कत के प्लेटलेट्स की भी सुविधा जो है डेंगू मरीजों को उपलब्ध कराई जाएगी। मैं Vivek Shahi, prime TV, Lucknow.
कानपुर में सिंचाई विभाग में तैनात युवक ने खुद के अपहरण होने की साजिश रची। आपको बता दें कि पुलिस ने खुलासा करते हुए कहा कि युवक के परिजनों ने अपहरण का मुकदमा दर्ज कराया था। पुलिस ने जांच में पाया कि वह अपनी ड्यूटी के लिए घर से निकला था और वापस घर नहीं लौटा और अपने परिजनों को एक मैसेज भेजा जिसमें उसने अपने आप को बचाने की तीस लाख की मांग की। परिजनों ने पर, परेशान होकर पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है, जिसके बाद पुलिस ने घटना का खुलासा किया। वहीं पुलिस ने युवक को सकुशल बरामद किया है।
फैमिली पुलिस को अप्रोच की थी कल शाम को कि उनका जो बेटा है वो किसी के द्वारा किडनैप कर लिया गया है और फैमिली को एक मैसेज आया था कि तीस लाख रुपए दीजिए, नहीं तो आपके बेटे का हम मर्डर कर देंगे। इस सूचना पे जब पुलिस को ये सूचना प्राप्त हुई, हमने फैमिली की तरफ से तहरीर ली, मुकदमा पंजीकृत किया लग और तत्काल ही हमने इसमें चार पांच टीमें बनाई, अपनी सर्विलांस की, एस ओ जी की सारी टीमें एक्टिवेट करी। फैमिली जो इसके जो लड़का किडनैप हुआ था उसके सारे नंबर हम लोगों ने निकाले, आसपास के उसके दोस्तों के सारे नंबर निकाले। जब और गहनता से हमने इसमें छानबीन किया तो ये पता चला कि ये लड़के ने खुद ही ये अपना किडनैप प्लान करके ये कहीं जाके छुप गया था एक होटल में, घंटाघर क्षेत्र में, और फैमिली को ये बताया था कि मैं किडनैप हो गया हूँ और पैसे दीजिए नहीं तो मैं अपने आप को ही मार दूंगा।
नीड्स थी, मेरी पर्सनल नीड्स थी और टेंशन थी बस, और कुछ नहीं।
क्या घर वाले कोऑपरेट नहीं करते थे?
करते थे लेकिन उतना नहीं करते थे।
शादीशुदा हो तुम?
हाँ है, दो है, दो है।
कितने बच्चे हैं? हैं?
फर्रुखाबाद में ट्रैफिक इंस्पेक्टर ने यातायात माह के अंतर्गत आवास विकास पुलिस चौकी पर नेत्र जांच शिविर का आयोजन कराया। नेत्र चिकित्सा सुनीत रंजन मिश्र ने करीब एक सौ चौदह लोगों की आंखों का परीक्षण कर दवाइयां दी हैं। शिविर शिविर में पहुंचे सी ओ सिटी प्रदीप सिंह ने बताया कि इस कैंप का मुख्य उद्देश्य टेम्पो, टैक्सी, ई रिक्शा चालकों की आंखों की जांच कराना है। यदि ये लोग सुरक्षित रहेंगे तो आम जनता भी सुरक्षित रहेगी, क्योंकि इनके वाहनों में बहुतायत जनता सफर करती है। इसलिए ट्रैफिक पुलिस की तरफ से निःशुल्क नेत्र जांच शिविर लगाया गया है।
जागरूक जो ट्रैफिक नियम है उसके अंतर्गत जो अभियान चल रहा है उसमें जो आज यहाँ पे जो ऑटो चालक हैं और जो ई रिक्शा चालक है, इवन जो रोडवेज जो सरकारी बसें हैं या बसें, उन सभी चालकों का जो नेत्र का जो उनकी आई साइट है उनका वो जांच करवा रहे हैं। अगर उसमें आ, कोई कमी पाई जा रही है या उनकी आई साइट वीक है तो उनको जो हमारे डॉक्टर हैं जो शिविर में है वो उनको जो चश्मे या दवाई या इत्यादि के लिए प्रिस्क्राइब भी कर रहे हैं। बेसिकली पर्पज़ ये है कि जो हमारे ड्राइवर जो भी व्हीकल चला रहे हैं वो उनकी सुरक्षा, क्योंकि अगर उनकी आई साइट ठीक होगी तो उनकी खुद की सुरक्षा रहेगी और साथ ही जो पैसेंजर है उनकी भी सुरक्षा बढ़ेगी।
गाजियाबाद में लोगों को पुलिस की तरफ से नई सौगात मिली है। आपको बता दें कि दो नए थाने अस्तित्व में आ गए हैं। आबादी के हिसाब से काफी समय से नए थानों की मांग की जा रही थी। वहीं शासन की सहमति मिलने के बाद ए डी जी राजीव सभरवाल ने दो नए थानों का उद्घाटन किया। ए डी जी ने थानों का निरीक्षण कर अधिकारियों को कुछ जरूरी निर्देश भी दिए। इसके साथ में क्रॉसिंग और वेव सिटी थाना क्षेत्र के स्थानीय निवासियों को नए थाने क्षेत्र की बधाई भी दी।
माननीय मुख्यमंत्री जी की शासन की और डी जी पी महोदय के जो निर्देश हैं उसके क्रम में अधिकतम लोगों की सुख के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग इसमें व्यवस्थाएं सुनिश्चित करते हैं, जिससे कि लोगों को किसी तरह की परेशानी ना हो और अपराध नियंत्रण पूरी तरीके से हो। स्थानीय लोगों के सहयोग से इसको एक बेहतर परिणाम पर लेकर के जाएंगे और हम पूरी उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छे से इस कार्यक्रम को संपन्न कराएंगे।
इंसानियत को शर्मसार कर देने वाली घटना सामने आई है। आपको बता दें कि पूरा मामला अलीगढ़ के थाना कारसी क्षेत्र का है, जहां पीड़िता ने अपने पति के खिलाफ कप्तान दरबार में शिकायत दर्ज कराई है। पीड़िता का कहना है कि उसका पति लंबे समय से उसके साथ हैवानियत करता है। साथ ही पीड़िता ने कहा कि काफी दिनों से उसको शारीरिक रूप से प्रताड़ित किया जा रहा है, जिसको लेकर उसने न्याय की गुहार लगाई है।
सर मेरा पति गंदी संदी मूवियाँ दिखाकर मेरे साथ वही सब करता है जो मूवियों में होता है। और कुछ टाइम तक तो मैं सहती रही, उसके बाद मैंने अपनी सास से शिकायत करी। सास बोल रही है नेचुरल है, ये तो होता रहता है, जो मेरा बेटा बोल रहा है वो तुझे सब करना पड़ेगा। ये सब कर कर मेरे पति ने और मेरी सास वगैरह ने मुझे बहुत मारा और गाली गलौज करी
कहाँ कहाँ पे मारा है?
अपने घर पर, मेरी ससुराल में।
आप आपकी शादी कब हुई है, कहाँ से हुई?
इकतीस जुलाई को हुई थी, पटवारी नगले सात नंबर गली से सर।
क्या नाम है पति का?
आसिफ नाम है पति का सर।
तो इसकी शिकायत आपने कहीं पुलिस थाने में करी थी?
जी नहीं करी थी, अब करी है जब बहुत ज़्यादा परेशान हो गई हूँ मैं। सर मेरा पति गंदी संदी मूवियाँ दिखाकर मेरे साथ वही सब करता है जो मूवियों में।
मऊ में मोहम्मदाबाद गोहना कोतवाली क्षेत्र के बनियापार में यूबीआई की मिनी फ्रेंचाइजी चलाने वाले युवक को बदमाशों ने गोली मार दी। आपको बता दें कि ये घटना तब हुई जब युवक नकदी निकालकर अपने घर जा रहा था, तभी बदमाशों ने रास्ते में गोली मार दी। वहीं घायल युवक को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया है। इलाज के बाद युवक को जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया है। सूचना पर पहुंची पुलिस घटना की जांच में जुटी है।
देखिए, आज अभी दोपहर में ये सूचना प्राप्त हुई थी कि थाना मोहम्मदाबाद क्षेत्र में यू बी आई का ग्राहक सेवा केंद्र चलाते हैं प्रमोद श्रीवास्तव जी। इनके वहाँ दो लड़के जो कि मुंह बांधे हुए थे वो आए और उनके द्वारा लूट का प्रयास किया गया। उसी छीना झपटी में जो प्रत्यक्षदर्शी वहाँ पर मौजूद थे उनके द्वारा ये बताया गया है कि एक लड़के द्वारा फायर किया गया, जो गोली इनको छूते हुए निकल गई है। वहाँ पर हमारी जो पूरी टीम है, जो सभी उच्चाधिकारी हैं, उसमें मेरे द्वारा मौका स्थल का निरीक्षण कर लिया गया है। जो भी सी सी टी वी इत्यादि हैं वो भी दिखवाए जा रहे हैं। आपके द्वारा एक अन्य व्यक्ति पर शंका जाहिर की गई है कि उनसे कुछ पैसे का लेन देन का विवाद था। उस पहलू पर भी जांच कर रही है। जल्दी जो भी पहलू हैं उन सभी पर जांच कर घटना का खुलासा।
कानपुर में पुलिस को चोरी मामले में बड़ी सफलता मिली है। आपको बता दें कि बीते दिनों ब्यूटी पार्लर संचालिका के घर हुई चोरी का पुलिस ने खुलासा किया है। वहीं चोर के पास से पुलिस ने लगभग पचास लाख रुपए का माल बरामद किया। चोरी का सामान सी सी टी वी की मदद से पुलिस ने बरामद कर लिया है। पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है।
हमारे थाना क्षेत्र गोविंद नगर में एक चोरी हुई थी सोलह दस को, जिसमें ये ब्यूटी पार्लर संचालिका के घर पे चोरी हुई थी। उसी में हमने मुकदमा पंजीकृत किया था और हमारी टीमें लगी थी गोविंद नगर थाना क्षेत्र की भी और हमारी एस ओ जी टीम वगैरह भी लगी थी। इसके अंदर जो सी सी टी वी फुटेज प्राप्त हुए थे उसके आधार पर एक व्यक्ति को हम लोगों ने आइडेंटिफाई किया, जिसको हम लोगों ने गिरफ्तार किया। इसका नाम है बाबू उर्फ चंद्रशेखर उर्फ भूत। ये रहने वाला बर्रा का है और ये आसपास के क्षेत्र नौबस्ता, बर्रा, गोविंद नगर, किदवई नगर में अलग अलग समय पर अलग अलग चोरियां करी हैं इसने।
खबर औरैया से है, जहां लोक अदालत में अधिवक्ता के साथ कुछ लोगों की कहासुनी हो गई। वहीं अधिवक्ता के घर जाते समय दबंगों ने जमकर मारपीट की। आपको बता दें कि अधिवक्ता ने थाना फफूंद में मामला दर्ज कराया, लेकिन पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की, जिसके बाद उत्तेजित अधिवक्ताओं ने जाम लगाया और आरोपियों की गिरफ्तारी न होने को लेकर नाराजगी जताई। वहीं इस पूरी घटना की जानकारी होते ही घटना स्थल पर पहुंचे पुलिस क्षेत्राधिकारी ने अधिवक्ताओं को समझा बुझाकर जाम को खुलवाया।
एक नौजवान खून जो हमारा अधिवक्ता है उसे बहुत बेरहमी से मारा गया, जिस पर थाना बाबू ने मुकदमा धारा तीन सौ सात का पंजीकृत हुआ। थाना पुलिस बहुत निष्क्रिय है, पैसे लेके दम पे वो गिरफ्तार नहीं कर रही है। मजबूरी में हम लोगों को हड़ताल लगाना पड़ा। मैं आज तक ये बात नहीं समझ पाया कि पेन लगाने वालों पर लाठियाँ क्यों चलाई जाती, पुलिस के द्वारा भी और जनता के द्वारा भी। कोई हमको इसका उत्तर दे दे, आप लोग भी पूछे जवाब हमें दे दें कि आखिर हमने ऐसा क्या अपराध, हमारे पास पेन है, हम कहाँ लाठी चलाते हैं, लेकिन हमारे हाथ तोड़े जाते हैं, पैर तोड़े जाते हैं, मेरा मर्डर कर दिया जाता है। पूरे प्रदेश और पूरे देश की स्थिति ये है। तो हम लोग बहुत दुखी इसी बात पर हड़ताल की। तो आज सी ओ साहब ने वादा किया है शाम तक मुझे गिरफ्तार हो जाएंगे। अगर नहीं गिरफ्तार होते हैं तो कल इसका दुष्परिणाम पुलिस के सामने भी आएगा और जनता के सामने भी आएगा।
खबर हरदोई से है, जहां ब्राह्मण चेतना परिषद ने कलेक्ट्रेट भवन पर श्रद्धा वॉकर के हत्यारे के खिलाफ प्रदर्शन किया। उन्होंने बताया कि आफ्ताब जमीन ने श्रद्धा वॉकर की पैंतीस टुकड़ों में काटकर निर्मम हत्या की है, जिसके खिलाफ ब्राह्मण चेतना के पदाधिकारियों ने राज्यपाल के नाम जिला प्रशासन को ज्ञापन सौंपा है, जिसमें हत्यारे के खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए फांसी की मांग की गई है।
लोगों ने जो है जो इसकी श्रद्धा को इसकी जघन्य हत्या की गई है, तो इसके लिए हम लोगों ने ज्ञापन दिया है कि इस तरीके का जघन्य अपराध नहीं होना चाहिए। अगर हो रहा है तो इसका मतलब प्रशासन इसके प्रति सचेत नहीं है और प्रशासन को सचेत होना चाहिए और इसके प्रति तुरंत एक्शन लेना चाहिए।
आज मैं हरदोई जनपद में अपनी महिला अधिवक्ताओं और महिला जो हमारे यहाँ समाज में एक्टिव हैं उनके साथ यहाँ एकत्र हुई हूँ। जो आफ्ताब आमीन ने हृदय विदारक घटना दिल्ली में कर दी, श्रद्धा वालेकर के पैंतीस टुकड़े करके पूरे दिल्ली में फेंके हैं। ये कोई मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर करना, ये सच्चाई है। कोई भी इंसान, कोई भी धर्म का व्यक्ति ये घटना कर सकता था। मेरी सरकार से इतनी मांग है हाथ जोड़कर कि वो एक ऐसे नियम कानून की व्यवस्था करे जिससे हमारे घर की बहू बेटियां एक घर में, हमारे संसार में एक अच्छे सेफ एनवायरनमेंट में पल बढ़ सके।
आज मैं प्रीति द्विवेदी, वरिष्ठ सदस्य कार्यकारिणी, परिषा तिवारी और अन्य महिला अधिवक्ताओं और काफ़ी महिलाओं और पुरुष अधिवक्ताओं के साथ यहाँ पर हम इस उद्देश्य से एकत्रित हुए हैं कि सही आफ्ताब आमीन ने जो श्रद्धा के साथ जो कृत्य किया है उसकी हम लोग घोर निंदा करते हैं और इसके साथ ही हम लोग ये मांग करते हैं कि इस तरह के कृत्य करने वालों को कठोरतम सज़ा दी जाए और ऐसी सज़ा दी जाए जो एक उदाहरण बने और आगे के समाज के लिए कोई भी व्यक्ति इस तरह की घटना करने से पहले सौ बार सोचे।
अलीगढ़ में खाद्य सुरक्षा अधिकारी का काफिला बाजार में पहुंचा तो अफरा तफरी मच गई। आपको बता दें कि दुकानदारों ने अपनी दुकानों को बंद करना ही सही समझा। वहीं दूसरी ओर खाद्य सुरक्षा अधिकारी ने दुकानदारों को खाद्य सुरक्षा के नियम समझाए, साथ ही खाद्य पदार्थ बेचने की हिदायतें दी हैं और ये भी कहा है कि दिक्कतों का सामना जनता को ना करना पड़े। इसको लेकर खाद्य सुरक्षा अधिकारी आए दिन औचक निरीक्षण कर रहे हैं।
दुकानों पे इस तरह की शिकायतें मिली थी, कुछ मिलावटों की शिकायतें थी, उसके आधार पर निरीक्षण किया गया है कि थोड़ा जागरूकता फैले लोगों में, दुकानदारों में इस बात का डर बने, अगर वो मिलावट कर रहे हैं तो मिलावट से बचें।
सर किसी की सैंपल भी भरी है आपने?
नहीं, आज किसी की सैंपल नहीं भरी गई है।
क्या सर मार्केट बंद हो गई थी?
हाँ, थोड़ा सा डर तो रहता ही है लोगों में, क्योंकि बेसमा छोटा बाजार है तो थोड़ा लोग डरते हैं।
अलीगढ़ के रेलवे स्टेशन पर पटरी पार कर रहे एक ही परिवार के तीन लोग कैफियत एक्सप्रेस की चपेट में आ गए, जिसके बाद तीनों की मौके पर ही मौत हो गई। जिसके बाद जी आर पी और आर पी एफ के जवान और पदाधिकारी मौके पर पहुंच गए और तीनों के शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
ये हमारे साला और साली थे।
कहाँ से आ रहे थे और कितने लोग थे, ये कैसे हुआ पूरा बताइए।
वो लोग आ रहे थे, चार लोग थे। एक छोटी बच्ची थी सात साल की, एक तीस साल की लड़की थी जिसकी बच्ची थी, और इसके बाद एक साली और थी छोटी, मतलब वो बच गई है, और एक साला था जो उसकी भी पच्चीस साल उम्र थी।
खबर देवरिया से है, जहां जिला अधिकारी जितेंद्र प्रताप सिंह ने धान क्रय केंद्र का औचक निरीक्षण किया। धान खरीद ऑनलाइन पोर्टल पर दर्ज आंकड़े और स्टाफ में अंतर पाया, जिस पर क्रय केंद्र प्रभारी विपणन निरीक्षक जगदीश को स्पष्टीकरण के निर्देश दिए। जिलाधिकारी ने क्रय केंद्र पर किसानों के धान को प्राथमिकता के तहत खरीदने और स्टॉक में रखे धान पर क्रय तिथि डालने के संबंध में निर्देश जारी किए। साथ ही किसानों को क्रय केंद्र पर निर्धारित मानक के तहत धान खरीद में समस्या आने पर हेल्पलाइन के माध्यम से शिकायत दर्ज कराने की सलाह दी।
देवरिया में जो गड़ेर में मार्केटिंग का केंद्र है, इसका निरीक्षण किया गया है। निरीक्षण के समय जगदीश और कुछ किसान पारसनाथ यादव जी और अन्य लोग यहाँ उपस्थित भी हैं। अब तक सेंटर पे वाकई खरीद जो है वो छत्तीस कुंटल के करीब हुई है, जो कि धान उपलब्ध है, जबकि अब लेखों में इन्होंने थोड़ा अभी, अभी से ज़्यादा दिखा दिया है अपना लक्ष्य के चक्कर में, जो कि गलत है। दो किसानों से इन्होंने जो दिखाया है मौके पे धान नहीं है, ये लापरवाही भी है और शासकीय अभिलेखों में इस प्रकार की हेराफेरी करना या गलत एंट्री करना वो इलीगल भी है, पनिशेबल भी है। उसके लिए केंद्र प्रभारी का दायित्व तय करेंगे और हम लोग ये प्रयास कर रहे हैं कि सभी किसानों का धान जरूर तुल जाए, कि कोई एक ऐसा किसान ना रहे जो सेंटर पे आना चाहता हो और उसको प्रतीक्षा करनी पड़े या उसको परेशानी हो। यही।
खबर अलीगढ़ से है, जहां पन्हेरा गांव में डेंगू के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। गांव में सौ से ज्यादा ग्रामीण डेंगू की बीमारी से ग्रसित हैं, जिसके कारण पांच लोगों की मौत डेंगू से हो गई। स्वास्थ्य विभाग की टीम और जिला प्रशासन ने अभी तक डेंगू के रोकथाम में कोई कार्रवाई नहीं की है।
डेंगू बने।
अच्छा, तो कितने लोग बीमार हैं घर में?
हाँ। हाँ, घर में आठ सात आदमी बीमार है।
मौत भी हुई है?
बारह। हाँ, मेरे वालिद साहब की मौत हो गई।
वाले साहब, कब हुई है मौत?
कल।
कल। तो क्या कोई स्वास्थ्य विभाग की टीम वगैरह कोई आई जांच?
कुछ नहीं, कोई नहीं आया।
अभी भी गांव में कितने लोग बीमार होंगे?
गांव में तो बहुत आधे से ज़्यादा गांव पड़ा है।
करीब एक महीने में करीब करीब पच्चीस छब्बीस मौत हो चुकी है कोरोना की, ये क्या बोलते हैं, डेंगू की वजह से। और बहुत बुरी महामारी है यहाँ पे, कोई देखने वाला भी नहीं है और ना कोई गांव में छिड़काव, मतलब प्रधान तो कोई किसी तरीके का ना कोई कोई ध्यान ही नहीं दे रहा यहाँ पे क्या हो रहा है, कोई कुछ नहीं, कुछ नहीं।
फॉगिंग वगैरह कुछ नहीं हो रही?
खबर देवरिया से है, जहां भारतीय जनता पार्टी ने गौरी बाजार नगर पंचायत में बूथ विजय पथ यात्रा निकाली। सदर विधायक शलभ मणि त्रिपाठी ने जनता को संबोधित किया और भाजपा सरकार की उपलब्धियों के बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि भाजपा सरकार के कार्यों से जनता खुश है। निकाय चुनाव में विपक्ष का पूरी तरह से सफाया होगा। भाजपा जिला प्रभारी सुनील गुप्ता ने बताया कि एक बार फिर निकाय चुनाव में भाजपा को जिताकर ट्रिपल इंजन की सरकार बनाने का आह्वान किया। इस मौके पर भाजपा कार्यकर्ता बड़ी संख्या में मौजूद थे। प्राइम उत्तर प्रदेश में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।